Hello friends, welcome to my YouTube channel Fundamental Investor. इस चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम यहाँ पे Tata ग्रुप्स के बारे में बात करने वाले हैं। चार छोटे छोटे penny shares होने वाले उनके बारे में बात करने वाले हैं और Tata group इनको कितना ओन करता है और इनसे कितना कमाता है उनके बारे में भी थोड़ा बात करेंगे। दोस्तों हमने पहले भी एक शेयर के बारे में कहा था जो कि है Tata बीएसएल, जो कि लगभग मार्च 2020 में और स्टार्टिंग में 22 रुपीज़ पे ट्रेड करता था। उसके बाद हमने पोजीशन बनाने बोला था, उस पर भी वीडियो बनाया हुआ था और उसके बाद वो लगभग शेयर अभी 100 से भी ज़्यादा ट्रेड कर रहा है। सो उसने अच्छे खासे रिटर्न जनरेट करके दिए हुए हैं। सो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगेगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नहीं तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब कीजिए। नीचे डिस्क्रिप्शन में Telegram channel का लिंक है, वहाँ पे आपको अच्छे अच्छे शेयर्स मिलेंगे जो कि दिख रहे होंगे आपको। लगभग कोई 800% है, कोई 200% है, कोई 500% है। यहाँ पे बहुत अच्छे अच्छे शेयर्स आपको मैं रिकमेंडेड करूँगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, प्लीज़ एक बार चेकआउट कर लीजिए। अभी बात करते हैं फर्स्ट स्टॉक की, ओरिएंटल होटल्स। अभी ये शेयर मैं क्यों लेके आया हूँ, लगभग थर्टी सिक्स रुपीज़ का शेयर प्राइस है, ओन करता है Tata ग्रुप्स। अगर बात करेंगे इस शेयर के बारे में तो लगभग इनके पास अभी सात होटल से 825 रूम से और फोर्टी टू स्वीट से। अगर बात करेंगे कंपनी किसके अंडर में, जो ब्रांड वैल्यू होती है वो किसके अंडर है, I H C L Indian Hotels Company Limited, जो कि बहुत बड़ी इंडिया में आ, है। अगर 29% उन्होंने इस कंपनी में स्टेक बनाया हुआ है। अगर बात करेंगे रिलेशनशिप, जो मैं, मैंने कहा कि जैसे इंडियन होटल कंपनी 29% का यहाँ पे उसमें स्टेक है। रेवेन्यू इनसे किससे आते तो आप यहाँ पे देख सकते हैं 45% रेवेन्यू फूड से, सॉरी दोस्तों रेंटल रेवेन्यू है 45% और 45% फूड एंड रेस्टोरेंट बैंक्वेट से भी 45% के रेवेन्यू आते हैं। तो 50-50 पकड़ लीजिए, 10% यहाँ पे चार्जेस या फिर और चीज़ों से वो अर्न कर रहे हैं। एसोसिएट होटल्स जो है इनके वो लगभग 23% स्टेक लंका आइलैंड रिसोर्ट्स उनमें है। अगर बात करेंगे वो श्रीलंका में पड़ता है और यहाँ पे मालदीव्स में भी 22% का स्टेक है ताल होटल्स में, रेस्टोरेंट्स में, और वो फाइव स्टार होटल होटल से कोलंबिया में, श्रीलंका में टू होटल्स में भी इन्होंने अच्छे खासे स्टेक पकड़े हुए हैं। सो मुझे लगता है कंपनी अच्छा खासा ग्रो करेगी। इसका बुक वैल्यू 25 का है और लगभग प्लेज जीरो है, 67% प्रमोटर होल्डिंग इनके पास है। मुझे लगता है कंपनी बहुत ज़्यादा ग्रो करने वाले in a future, but we need to be patience until open the economy. हमें पेशेंस रखने होंगे पेंडेमिक खत्म होने तक, उसके बाद ये कंपनी के शेयर्स बहुत ज़्यादा ग्रो करते हुए हमें नज़र आने वाले हैं। दोस्तों दोस्तों सेकंड स्टॉक है T T M L Tata tele service Maharashtra limited 37 rupees का प्राइस है। अभी ये स्टॉक बहुत ज़्यादा बर्थ स्टॉक है, बहुत ज़्यादा इसके बारे में बात होती है क्योंकि ये शेयर लगभग दो रुपये सत्तर पैसे से पचपन रुपये तक गया था। ये Multibagger मतलब Multibagger रिटर्न्स तो पहले इसने दे चुके हैं, लगभग अभी करंट प्राइस इसका थर्टी सेवन रुपीज़ चल रहा है। बहुत बजिंग स्टॉक्स होता है, हमेशा कहाँ ना कहाँ पे इसका नाम चलते रहता है, बहुत सारे लोग यहाँ पे इसमें इन्वेस्ट करते रहते हैं। अगर बात करेंगे मार्केट कैप सेवन थाउजेंड 380 करोड़ का है, but there is also default in company. Company ने एक, एक मतलब अच्छा नहीं किया, जो कि है कंपनी का डेप्ट लगभग 17,740 करोड़ का इस पे डेप्ट भी है। एक अच्छी चीज़ें भी है और बुरी चीज़ें भी है, दोनों समझाऊंगा, सिर्फ एक रास्ता नहीं होता समझाने का। सात सत्तर करोड़ के इन्वेस्टमेंट से जो कि बहुत कम है। प्रमोटर होल्डिंग 74.4% की है। अगर कंपनी किस सेक्टर में काम करती है, company engaged in business of wire and wireless telecommunication activities. अभी वायर्स का तो ज़माना गया, बट वायरलेस टेलीकम्युनिकेशन से इनकी ज़्यादा अर्निंग होगी इन अ फ्यूचर, बट उसके लिए भी हमें इंतज़ार करना होगा। इंडिया में परिवर्तन लाना है तो बहुत ज़्यादा यहाँ पे हमें स्ट्रगल भी करना पड़ता है, त्याग भी देना पड़ता है और पेशेंस भी रखने पड़ते हैं दोस्तों। तो ये स्टॉक भी अच्छा खासा मूव कर सकता है, फिफ्टी रुपीज़ तो ईजी क्रॉस करेगा। इसका जो ऑल टाइम हाई लगा है फिफ्टी टू रुपीज़, वो आराम से ब्रेकआउट वो दे सकता है दोस्तों। तीसरी कंपनी है automotive stamping and assemblies limited. अभी ये कंपनी भी एक अच्छी खासी कंपनी है, सिक्सटी एट रुपीज़ का करंट मार्केट प्राइस चल रहा है, सत्रह रुपीज़ से एटी टू रुपीज़ तक जंप किया। मार्केट कैप कंपनी का वन हंड्रेड एंड नाइन करोड़ का है। अगर बात करेंगे प्रमोटर होल्डिंग, 75% प्रमोटर होल्डिंग इनकी लगभग है, प्लेस जीरो है, बट यहाँ पे 75% promoter holding already taken by Tata projects limited. इन्होंने लगभग Tata प्रोजेक्ट्स लिमिटेड ने ऑलरेडी इनके 75% प्रमोटर होल्डिंग बाय कर लिए खुद ही, मतलब पूरे के पूरे Tata के हो चुके हैं। अगर इनकी अर्निंग्स भी देखी जाए तो सबसे ज़्यादा अर्निंग्स इनकी Tata से होती है और बाद में फिएट से 55% अर्निंग आती है Tata से। 2020 के बारे में बात कर रहा हूं मैं। अगर कंपनी के बारे में बात करेंगे क्या क्या करती है, तो allrounder company, engineering, manufacturing and construction, E A E M C. So मुझे लगता है ऑल कंपनी है, हैदराबाद बेस्ड कंपनी। अगर बात करेंगे क्या क्या बनाते हैं, सो यहाँ पे अगर इनके इंडस्ट्रीज कौन से कैटर करती है, सो लगभग देख सकते हैं oil, gas, hydrocarbons, chemical industry, metal and mineral industry, fertiliser, automotive warehouses they construct. और अगर बात करेंगे पावर सेक्टर में भी है, और अगर बात करेंगे बाकी long span structures, marine platforms में भी यहाँ पे वो हाथ बढ़ा रहे हैं दोस्तों। सो मुझे लगता है ओवरऑल बहुत बड़ी कंपनी है और, और भी आगे यहाँ पे वो ग्रो करेगी। बट अगर बात करते हैं इसमें कितना टाइम लगेगा, कब एंट्री लेनी पड़ेगी, मुझे लगता है थोड़ा सा इसमें और अगर हम वक्त देते हैं कंपनी को, सो ये अच्छे खासे ब्रेकआउट्स के साथ अप जा सकती है और इसमें हंड्रेड रुपीज़ का इजी टारगेट हम रख सकते हैं दोस्तों। इनके लगभग टू प्लांट्स पुणे में है और वन प्लांट है हलोल गुजरात में और पटना नगर उत्तराखंड, यहाँ पे भी इनका एक प्लांट है। और ये पूरा का पूरा promoted by Tata Autocomp system से प्रमोटेड है, TACO। सो अगर बात करेंगे कंपनी के और चीज़ों के बारे में, सो आप यहाँ पे देख सकते हैं फ्री कैश फ्लो 6 करोड़ का है, नियर 7 करोड़ पकड़ लीजिए। अगर बात करते हैं कंपनी के ईपीएस की, तो ईपीएस माइनस में है 18 rupees. So it can be a very poor. मुझे लगता है यहाँ पे इनकी जो वेल्थ uh, जो क्रिएट होगी या फिर इनमें जब हमें इन्वेस्ट करना है तब एक ही चीज़ में फ़र्क होगा कि जब हम इसमें पैसा लगाए तब इसका ईपीएस प्लस में हो, ना कि माइनस में। तो तब तक के लिए हमें इसमें थोड़ा सा इंतज़ार तो ज़रूर करना पड़ेगा। फोर्थ कंपनी है Aartsen engineering limited. Current market price अभी लगभग इसका चल रहा है 59 रुपीज़। इसका जो लो था 24 रुपीज़ का था और हाई लगा है वो लगभग 69 रुपीज़ के आसपास है। सो बहुत आसपास के रेंज में कंपनी अपसाइड मूवमेंट अच्छी खासी दे चुकी है। अभी मार्केट कैप के बारे में बात करते हैं तो 219 करोड़ का मार्केट कैप है, बुक वैल्यू 003 है। डिविडेंड यील्ड कुछ कंपनी ने दिया नहीं, 13 करोड़ का फ्री कैश फ्लो होने के बाद भी। सो यहाँ पे एक चीज़ है कि कंपनी ग्रोथ तो करना चाहती है बट अपना डिविडेंड नहीं देना चाहती, अपने ग्रोथ से जो फ्री कैश फ्लो है उनमें ही अपना पैसा लगा के और यहाँ पे बड़ा करना चाहती है। Aartsen engineering engage business of manufacturing structural metal products and industrial industrial projects. तो मुझे लगता है कि कंपनी अच्छी खासी बूम करेगी। यहाँ पे मेटल इंडस्ट्री में बहुत ज़्यादा 2-3 सालों में हमारे ग्रोथ होने वाली है। जो पिछले ईयर का जो हमारा एक्सपोर्ट का डाटा था मेटल इंडस्ट्री में वो बहुत डाउन था, 13% का डाउन था और इस ईयर में 19% अप है। तो मुझे लगता है यहाँ पे बहुत ज़्यादा इस कंपनी में भी डिमांड आ सकती है। लगभग 46 करोड़ रुपीस का इसका अभी का डेप्ट है जो कि इंटरेस्ट पे कर रहे हैं लगभग 10 करोड़ रुपीस, जो कि मुझे लगता है 20% के नियर हो जाता है। हाई इंटरेस्ट पे करना अच्छी बात नहीं, स्टिल कंपनी पे कर रही है। अगर इस कंपनी के प्रमोटर होल्डर्स के बारे में बात करें तो 75% है, प्लेज जीरो है। दोस्तों अगर आप अभी तक यहाँ पे आए हो तो एक चीज़ आपको पता चली होगी कि जो Tata कंपनीज जिन्होंने भी बाय किया या फिर जो भी बाय कर रहे हैं, जो सब्सिडरीज बना रहे हैं, उनमें सबसे खास बात है कि उनकी प्रमोटर होल्डिंग अच्छी खासी है, किसी में भी बहुत डाउन नहीं है, 20% 30% नहीं है, सब में 75% 70% के नियर प्लेज कुछ नहीं होता। कंपनी पे प्लेज ना होना एक बहुत एक पॉजिटिव असेट समझ लीजिए, क्योंकि जब भी कंपनी पे प्लेज होता है 20% 30% कुछ भी, सो कंपनी को ध्यानपूर्वक वहाँ पे बिजनेस करना पड़ता है। एक भी अगर गलती से डिफ़ॉल्ट होता है कंपनी से कुछ भी, तो वो प्लेज वाले जिन्होंने प्लेज रखे हैं वो आराम से शेयर्स बेच के आपके कंपनी के शेयर की प्राइस डाउन करवा सकते हैं। मुझे इसी बात का डर होता है, इसीलिए मैं जल्दी से जल्दी कभी भी प्लेज शेयर्स कंपनी नहीं खरीदता हूँ। इन्वेस्टमेंट भली इनकी ज़ीरो है, लगभग आर ओ ई जो आर ओ सी ई।
रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड इनकी 15 परसेंट का है, जो कि एक अच्छा खासा है ईयरली। अगर बात करते हैं numbers of share three crore three crore sixty nine lakhs का इनका नंबर्स ऑफ शेयर्स है। सो ऑल अराउंड कंपनी अच्छी खासी है, बट ईपीएस में यहाँ पे ये मार खा गए, ईपीएस ये अर्न कर नहीं पाए, minus point zero six point का है लगभग, आप से सोच सकते हैं, मतलब कंपनी एक बहुत वेल अर्न भी नहीं कर पा रही है। कंपनी का जो स्टॉक पी है वो यहाँ पे दिया नहीं गया है बिकॉज द रीज़न कंपनी जब भी ईपीएस इसका माइनस में होता है वहाँ पे ईपीएस अगर माइनस में है तो पीई नहीं दिया जाता। तो मुझे लगता है इतना बहुत हो गया आज के लिए। एक चार कंपनीज में बता चुका है जो कि फ्यूचर में बहुत ज़्यादा ग्रोथ कर सकती है, बट वो फ्यूचर कब आएगा इसके भी हमें चेकआउट करना चाहिए। डायरेक्ट खरीदना एक कोई अच्छा सॉल्यूशन नहीं है, डायरेक्ट बाय करोगे तो फंसोगे भी। तो मुझे लगता है कि हमें थोड़ा सा इंतज़ार करके इनमें अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी ढूंढनी चाहिए। डायरेक्ट बाइंग तो अभी लेने से मतलब नहीं है, मार्केट में वॉल्यूम है नहीं, मार्केट में वॉल्यूम एक्चुअली ज़ीरो है। एक्चुअली जब अगर एच डी एफ सी का आप वॉल्यूम देखोगे और आई टी सी का वॉल्यूम देखोगे, it like be a similar volume. So मुझे लगता है कि हमें थोड़ा इंतज़ार करना चाहिए, अभी किसी भी शेयर में पोजीशन बनाना अच्छी बात नहीं होगी। बाकी आप समझदार हो, आपको कब पोजीशन बनानी है। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलता हूँ कल के वीडियो में। तब तक के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में Telegram channel का लिंक है, वहाँ पे जाके आप और अच्छे खासे शेयर्स मिल जाएंगे, तो वो भी चेकआउट कर लीजिएगा दोस्तों।